हे गाईस कैसे हैं आप सबी मुझे लगता है आप सबी बहुत अच्छे होंगे दोस्तों आज मैं बात करने वाला हूँ एक ऐसे महान विद्वान के दस अनमोल विचारों की जिसको सुनकर आपके अंदर कुछ करने का जुनूर आ जाएगा और उस महान विद्वान का नाम है संबिधान निर्माता विच्वरतन बाबा साहब डाक्टर भीमराव अंबेटकर जी हाँ दोस्तों बाबा साहब ने कहा था कि सफलता कभी भी पक्की नहीं होती है और आसफलता कभी भी अंदिम नहीं होती है इसलिए अपनी कोशिज को तब तक जारी रखो जब तक आपकी जीत इतिहास ना बन जाए मंदिर जाने वाले लोगों की लंबी कतारे जिस दिन पुस्तकाले की और बढ़ेगी उस दिन मेरे इस देश को महा सक्ती बनने से कोई नहीं रोख सकता चम्चे कभी वफादार नहीं होते और वफादार किसी के चम्चे नहीं होते अगर मरने के बाद भी जीना चाहते हो तो एक काम जरूर करना पढ़ने लाइक कुछ लिख जाना या लिखने लाइक कुछ कर जाना अगर आप में गलत को गलत कहने की छमता नहीं है तो आपकी प्रतिभा ब्यर्थ है ग्यानी लोग किताबों की पूजा करते हैं जबकि अग्यानी लोग पत्थरों की पूजा करते हैं अग्यानता से भै पैदा होता है भै से अंध विश्वास पैदा होता है अंध विश्वास से अंध भक्ती पैदा होती है अंध भक्ती से आदमी का विबेग सूनने हो जाता है और जिस आदमी का विबेग सूनने हो जाता है वह आदमी इंसान नहीं बलकि मानसिक गुलाम हो जाता है इसलिए अज्ञानी नहीं ज्ञानी बनो सिक्षा जितनी पूरुसों के लिए जरूरी है उतनी ही महिलाओं के लिए भी जरूरी है जो इंसान जुक सकता है वह इंसान सारी दुनिया को जुका भी सकता है हमारा जीवन लंबा होने की बजाए महान होना चाहिए आज का सफर यहीं तक वीडियो पसंद आया तो कमेंट लाइक सेर और सब्सक्राइब करना न भूले जल्द मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में धन्यवाद